नमस्कार, आज हम बात करेंगे कि जब आप ध्यान, जाप आदि का अभ्यास करते हैं तो उस समय यदि आपको अपने आज्ञा चक्र पर, माथे पर, दोनों बाहों के बीच में, आपकी थर्ड आई पर यदि आपको वाइब्रेशन, कंपन या स्पंदन महसूस हो, या कोई खिंचाव जैसा महसूस हो, या आपको इस स्थान पर कोई सेंसेशन, गुदगुदी, फड़कना या कोई दबाव महसूस हो, या धड़कन जैसा लगे, या घड़ी की टिक टिक जैसी कोई अनुभूति हो, या आपको इस स्थान पर कुछ गर्म या ठंडी वाइब्रेशन फील हो, या आपको इस स्थान पर दर्द होने की अनुभूति हो, तो ये सभी प्रकार की अनुभूतियाँ या ये लक्षण जो अभी मैंने आपको बताए हैं, आपके आज्ञा चक्र के सक्रियता लेने के लक्षण होते हैं। मतलब आपके तृतीय नेत्र के जागृत होने के जो शुरुआती और प्राकृतिक जो चिन्ह होते हैं, वो चिन्ह यहाँ पर प्रकट हो रही हैं। इसका इतना ही मतलब है कि आपकी ऊर्जा मूलाधार से यहाँ तक पहुंच, पहुँचने में सफल हो पा रही है, जो कि एक शुभ संकेत है। हालाँकि इन लक्षणों के कुछ नकारात्मक कारण भी होते हैं, जो मैं आपको बाद में बताऊँगा। वस्तुतः ये जो सभी लक्षण जिसकी मैंने अभी बात की है, एक्चुअली में ये आज्ञा चक्र के जो पार्थिव रूप है, यानी कि जो पीनियल ग्लैंड है, जो पीनियल ग्लैंड हमारे मस्तिष्क के बीचों बीच स्थित है, ये चावल के दाने के आकार की एक छोटी सी ग्रंथि होती है। तो बेसिकली ये सभी लक्षण पीनियल ग्लैंड में एक्टिवेट होते हैं। तो जब किसी प्रकार की कोई भी क्रिया इस ग्रंथि में होती है पीनियल में, तो उसका जो रिफ्लेक्शन है वो हमें अपने माथे पर प्रतीत होता है या महसूस होता है। और जो धड़कन या टिक टिक की अनुभूति हमें आज्ञा चक्र पर महसूस होती है माथे पर, वस्तुतः वह धड़कन पीनियल ग्लैंड के अंदर हो रही होती है। यह धड़कन इसी जो ग्रंथि है, इसी का ही एक स्पंदन होता है। एक्चुअली में यह स्पंदन निरंतर जारी रहता है, लेकिन अपनी दौड़ भाग की अशांत जिंदगी में हम कभी इस स्पंदन को महसूस कर नहीं पाते हैं। किंतु जब हम ध्यान में प्रवेश करके शांत होने लगते हैं, या जब हम इस ग्रंथि के सेकंड स्पॉट यानी आज्ञा चक्र पर जब हम अपनी अटेंशन को देते हैं, ध्यान लगाते हैं, तो हमें यह स्पंदन स्पष्ट रूप से महसूस होने लगता है, क्योंकि अटेंशन देने से इसकी जो क्रियाशीलता है वो बढ़ने लगती है, जिससे कि हमें इसकी जो वाइब्रेशन है वो स्पष्ट रूप से प्रतीत होने लगती है। दूसरी बात, जब आपका ध्यान गहरा होना शुरू हो जाता है तो आपके मूलाधार चक्र से जो ऊर्जा जागृत होती है, और जब वो जागृत ऊर्जा आपके मस्तिष्क के चक्रों तक पहुँचती है, यानी कि जब आपके मस्तिष्क में ऊर्जा सघन होनी शुरू हो जाती है, तो उस बढ़ी हुई ऊर्जा के कारण भी आपकी पीनियल ग्लैंड एक्टिवेट होनी शुरू हो जाती है। फिर उसी एक्टिवेशन के कारण ही आपको वो सभी अनुभूतियाँ होनी शुरू हो जाती हैं जिनकी मैंने शुरू शुरू में बात की है।
इसके अलावा शिव तंत्र में वर्णन किया गया है कि तीसरी आँख होश की भूखी है। होश मतलब अवेयरनेस, अटेंशन। तो अवेयरनेस इसका भोजन है। और आप देखना कि जब भी आप अपनी अवेयरनेस को, अपनी अटेंशन को अपनी आज्ञा चक्र पर केंद्रित करेंगे तो एक दो दिनों में ही जल्दी से ही कुछ कुछ की तो ध्यान लगाते सारी आपकी इस आज्ञा चक्र में धड़कन होनी महसूस हो जाएगी। तो जब इस प्रकार आप अपनी अटेंशन को जब आप अपने आज्ञा चक्र पर केंद्रित करेंगे तो इसकी अति संवेदनशीलता के कारण आपकी यहाँ पर धड़कन शुरू हो जाती है। तो एक ये भी कारण है कि अवेयरनेस के कारण अटेंशन जब आप पे करते हैं अपने आज्ञा चक्र पर, उसके कारण भी ये लक्षण प्रकट होने शुरू हो जाते हैं। आपको यहाँ पर वाइब्रेशन या कंपन इस प्रकार की अनुभूतियाँ होनी शुरू हो जाती हैं। लेकिन आपको एक चीज और भी ध्यान रखनी है कि जितने भी लक्षण हैं ये सभी शुरुआती लक्षण हैं, क्योंकि चाहे आपको खिंचाव होता हो या वाइब्रेशन होता हो, ये सिर्फ इस बात के संकेत हैं कि चक्र ने गति लेना शुरू कर दिया है। मतलब ये ऐसे ही है कि जैसे कोई पहिया बहुत समय से जाम पड़ा था और चला नहीं था, लेकिन अब उसने धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके घूमना शुरू कर दिया है। लेकिन यह पहिया पूरी स्पीड से घूमने लग जाए उसके लिए तो आपको लंबी साधना करनी पड़ेगी, लेकिन एटलीस्ट आपको इन लक्षणों को देखकर इतना संतुष्ट हो जाना चाहिए कि अब आपका आज्ञा चक्र शुरुआती जो उसकी सक्रियता है उसमें आना शुरू हो चुका है। इसके अलावा आपको अपने आज्ञा चक्र पर वाइब्रेशन होना इस बात का भी संकेत है कि आपके जो नीचे के चक्र हैं वो क्लियर हो चुके हैं। मतलब आपके नीचे के चक्रों में कोई ज्यादा ब्लॉकेज वगैरह नहीं है, तभी तो ऊर्जा आपकी ऊपर तक आ पाई है। और दूसरा ये इस बात का भी संकेत है कि आपके जो आज्ञा चक्र का स्थान है आपके माथे पर, वहाँ रक्त का प्रवाह बढ़ चुका है, ब्लड फ्लो वहाँ इंक्रीज हो, इंक्रीज हो चुका है, इसलिए आपको स्थूल रूप में भी वहाँ पर धड़कन या वाइब्रेशन महसूस होने लग जाती है, जो कि एक शुभ लक्षण है। और कई लोगों को माथे पर यह धड़कन ऐसे महसूस होगी जैसे कि उनकी दोनों बाहों के बीच में कोई घड़ी फिट हुई पड़ी है और घड़ी का जो सेकंड वाला जो कांटा है वो धीरे धीरे घूम रहा है, और जब भी कांटा घूमता है सेकंड का तो उनको टिक टिक की आवाज आती है। और यह सभी लक्षण आपको कभी हो भी सकते हैं और कभी नहीं भी हो सकते। कभी आपको अपने दिनचर्या के दौरान भी यह लक्षण महसूस हो सकते हैं, और लेकिन आप जब भी सीटिंग में बैठेंगे, ध्यान में बैठेंगे, तब आपको यह लक्षण ज्यादा महसूस होंगे। खैर, अब हम बात करते हैं कुछ अन्य अन्य कारणों की कि ये जो लक्षण आपको होते हैं उसके और क्या कारण हो सकते हैं। जैसे कि मैंने शुरू में भी आपको बोला था, तो उसमें जो कारण है उसमें एक दो कारण नकारात्मक भी हैं। तो जो उसमें सबसे पहला कारण है, पहले हम उसकी बात करते हैं।
तो यदि आपको अपने आज्ञा चक्र पर यानी दोनों बाहों के बीच में दर्द होता हो, धड़कन तेज होती हो और काफी काफी टाइम तक होता रहता हो, वाइब्रेशन बहुत तेज हो जाती हो, यदि आपको ये लक्षण जरूरत से ज्यादा हो रहे हो और इनके कारण आपको परेशानी भी होने लग जाए, अगर तो आप स्वयं को बैलेंस फील करते हैं, कोई परेशानी आपको नहीं हो रही है और आप शांत भी हैं, प्रसन्न भी हैं, सब ठीक है, फिर तो कोई बात नहीं। लेकिन यदि इन लक्षणों के कारण आपको थोड़ा दिक्कत भी आ रही हो, यानी कि आपकी नींद आनी बंद हो गई हो या आपका सिर दर्द रहना शुरू हो गया हो, सिर में भारीपन रहता हो, अगर और इसके साथ यदि आपको एंजाइटी भी होने लग गई हो, अगर आपको ये लक्षण भी हो रहे हैं तो फिर आपको सावधान हो, हो जाना चाहिए। फिर इसका मतलब है कि इन लक्षणों का एक जो कारण है कि आप अपने चक्र को ओवर स्टिमुलेट कर रहे हैं, उसको ओवर एक्टिवेट कर दिया, आप उसको इम्बैलेंस की ओर लेके जा रहे हैं, उसको आपने असंतुलित कर दिया है। जबकि होना यह चाहिए कि आपके सभी चक्र, ना केवल आज्ञा चक्र बल्कि आपके सभी चक्र बैलेंस रहने चाहिए, कोई भी चक्र ओवर स्टिमुलेट या ओवर एक्टिव नहीं होना चाहिए। तो अगर आपको इस प्रकार के लक्षण भी आ रहे हैं तो जो भी क्रिया या जो भी आप ध्यान कर रहे हैं उसको आप तुरंत बंद कर दें। क्यों? क्योंकि उस क्रिया के कारण आपका जो आज्ञा चक्र है वो ओवर स्टिमुलेट हो रहा है, ओवर एक्टिवेट हो रहा है, उसको बैलेंस करने की जरूरत है। अब दूसरी बात कि आपका ये चक्र ओवर स्टिमुलेट क्यों हो रहा है, उसका कारण है कि या तो आप बहुत लंबे टाइम तक ध्यान कर रहे हैं, दो दो तीन तीन घंटे तक आप बिना बीच में गैप लिए लगातार ध्यान कर रहे हैं, या दूसरा कारण ये हो सकता है कि आप बहुत ज्यादा कंसंट्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं, आप बहुत ज्यादा एकाग्रता को साधने की कोशिश कर रहे हैं। आप जब ध्यान पर बैठ रहे हैं तो आपकी जो माथे की नसें हैं वो आप या तो बहुत ज्यादा टाइट कर लेते हैं, अपने मुंह के अंदर दांतों को भींच लेते हैं, आंखों को टाइट कर लेते हैं। तो जब आप अपने चेहरे की और दिमाग की नसों को बहुत ज्यादा खींच देंगे एकाग्रता करने के चक्कर में, तो उस वक्त क्या होता है, उस अति की एकाग्रता से एकाग्रता से आपका चक्र नहीं फटकता है, बल्कि आपके जो माथे की जो नसें हैं और जो मांसपेशियां हैं आपके माथे की, वो स्ट्रेस में आ जाती हैं, तनाव में आ जाती हैं, जिसकी वजह से ये लक्षण होने शुरू हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, जब भी आप meditation में बैठे आपको एकाग्रता जरूरत से ज्यादा नहीं साधनी है। उस वक्त आपके चेहरे की मांसपेशियां ढीली रहनी चाहिए, आंखें भी बिल्कुल रिलैक्स रहनी चाहिए, पूरे मस्तिष्क पे कहीं तनाव नहीं होना चाहिए। स्थूल रूप से आपका जो ऊपर का हिस्सा है सिर का और गर्दन का, ये बिल्कुल ढीला और विश्रांत रहना चाहिए, तब आप ओवर स्टिमुलेट नहीं करेंगे। और दूसरा, अपने ध्यान में बैठने के समय को धीरे धीरे बढ़ाएं, एकदम से लॉन्ग आवर सिटिंग्स मत करें। तो जब आप इन दो बातों का पालन करेंगे तो ये रीजन आपका ओवर स्टिमुलेशन का खत्म हो जाएगा।
यह तो हुई एक बात। दूसरा कारण इस इस प्रकार के लक्षणों के होने का कि क्यों आपके माथे पे खिंचाव या वाइब्रेशन ज़रूरत से ज़्यादा होनी शुरू हो जाती हैं, तो इसका दूसरा कारण है कि जब कोई आपका चक्र बंद होगा या ब्लॉक पड़ा हुआ होगा और जब वो खुलेगा तो फिर वो दर्द करता है। मतलब ये एक प्रोसेस के कारण होता है। जब भी अगर मान लीजिए आपके आज्ञा चक्र में कोई ब्लॉक है और जब वो ब्लॉक टूटता है तो उस टूटने के कारण, उस प्रोसेस के कारण थोड़ा सा दर्द या इस प्रकार के लक्षण आते हैं, लेकिन वो लक्षण जल्दी ही खत्म भी हो जाते हैं, यानी कि दो चार दिन में वो लक्षण खत्म हो जाने चाहिए। तो इन लक्षणों के कारण भी ऐसा होता है कि कोई किसी प्रकार की आपकी कोई मानसिक या भावनात्मक कोई ग्रंथियाँ आपके आज्ञा चक्र में फंसी पड़ी हैं, तो जब वो ग्रंथियाँ खुलती हैं तब भी आपके आज्ञा चक्र में इस प्रकार के लक्षण आ सकते हैं। इसके अलावा पीनियल ग्लैंड जो आपके मस्तिष्क में स्थित है, जब वो अपने आप को डिटॉक्सिफाई करती है, अपने आप को रिपेयर करती है, तब भी आपको ये लक्षण आ सकते हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए इन सभी सिचुएशन में जो लास्ट की हैं, तो ऐसे में आपको कुछ नहीं करना है, जो भी हो रहा है होने दें। यानी कि जो शुरू की जो मैंने आपको लक्षण बताए हैं, जो सकारात्मक कारण है, अगर उन कारणों से अगर आपके अंदर ये लक्षण प्रकट हो रहे हैं, माथे पे खिंचाव हो रहा है, वाइब्रेशन हो रही है, तो इनको होने दें। ये सब शुभ लक्षण है। आपको उल्टा खुश होना चाहिए कि आपका आज्ञा चक्र खुल रहा है। और जब धीरे धीरे आपकी जब ये एनर्जी सुनियोजित हो जाएगी तो ये जो लक्षण अगर ज्यादा भी हैं तो सामान्य हो जाएँगे। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि इस दौरान आप अति की एकाग्रता ना करें, ओवर कंसंट्रेशन ना करें। और यदि ध्यान के समय जब आप बैठते हैं उस समय यदि खिंचाव ज्यादा भी हो जाए तो कुछ सेकंड के लिए वहाँ से ध्यान हटा लें और अपना ध्यान किसी दूसरे चक्र यानी कि हृदय चक्र पर रख दें, और फिर कुछ सेकंड के बाद आप दोबारा आज्ञा चक्र पर भी आ सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इस चीज को सुनियोजित कर सकते हैं। ओवरऑल अंत में मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि ये जितने भी लक्षण शुरू में मैंने आपको बताए हैं, आपके माथे पर यदि खिंचाव होता है, वाइब्रेशन होती है, गुदगुदी होती है, धड़कन होती है, कुछ भी होता है, ये सभी लक्षण शुभ हैं। आप इनको वेलकम करें। हाँ, बस थोड़ा इतना प्रिकॉशंस रखें कि इस दौरान कहीं आप ओवर कंसंट्रेशन ना कर रहे हो, किसी प्रकार का ओवर स्टिमुलेशन ना कर रहे हो, जरूरत से ज्यादा टाइम इसको ना दे रहे हो। बस इतना ध्यान रखें, बाकी सब शुभ है। धन्यवाद।